हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब मस्त होंगे। गर्मियों का मौसम आ गया है, आप धूप में जाते हैं, आपकी स्किन डल हो जाती है।
ये आपके फेस से ग्लो चला जाता है, चेहरे में ड्राइनेस हो जाती है, चेहरा हमारा लाल हो जाता है। तो इसके लिए हम क्या करें, तो ये वीडियो आपके लिए है। हम लेंगे एक कच्चा आलू और उसको अच्छे से छील लेंगे। छीलने के बाद उसको हम वॉश कर लेंगे। इसके बाद हम कद्दूकस करेंगे, उसको कद्दूकस करके उसका हम जूस निकाल लेंगे। आलू जिस प्रकार सब्जी में यूज किया जाता है, ठीक उसी प्रकार आपके फेस को भी निखारता है। आपके चेहरे से दाग धब्बे, झाइयाँ, रिंकल्स, लाइंस के जो भी निशान हैं उसको गायब कर देता है। देखिए तो हमने कद्दूकस कर लिया। अब इसका हम जूस निकालेंगे। आप चाहें तो इसको हाथ से दबा के भी इसका जूस निकाल सकती हैं, छन्नी से भी निकाल सकती हैं। हमने तो हाथ से ही दबा दबा के इसका जूस निकाल लिया है। आप अपने फेस के हिसाब से आलू ले सकती हैं। ऐसे ही धीरे धीरे दबा के उसका हम जूस निकाल लेंगे। हमारा ये जूस निकल गया। अब दूसरा जो हम ले रहे हैं वो है टमाटर। टमाटर में लाइकोपीन विटामिन पाई जाती है, जो हमारे चेहरे से झुर्रियाँ, डार्क सर्कल, फाइन लाइंस, रोम छिद्र को काफ़ी हद तक कम करता है। अब जो हम तीसरा लेंगे वो है हमारा दही। दही हमारे फेस को डीप क्लीन करने का काम करता है। लैक्टिक एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है दही में, जो हमारे चेहरे के लिए फ़ायदेमंद है। गर्मियों में दही का यूज ज़रूर करें, जिससे आपके फेस भी क्लीन होंगे। आपके दही के जगह दूध भी यूज कर सकते हैं, कच्चा दूध। अब हम जो चौथा ले रहे हैं वो है हमारा मुल्तानी मिट्टी। आप अपने फेस के हिसाब से मुल्तानी मिट्टी ले सकती हैं। अच्छे से हम मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई भी दही का टुकड़ा रह ना जाए, अच्छे से मिक्स हो जाए। हमारा अच्छे से अब इसको मिक्स हो गया। अब इसमें हम थोड़ा सा गुलाब जल डालेंगे और उसको फिर अच्छे से मिक्स करके एक पेस्ट बना लेंगे। तो हमने थोड़ा सा गुलाब जल डाल दिया। अब उसको अच्छे से हम फिर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये भी अच्छे से उसमें मिक्स हो जाए। इसके बाद हम अपने फेस पर इसको अप्लाई करके आप लोग को दिखाऊंगी। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को पूरा देखिए तभी आप लोग को अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए हमारा मिक्स हो गया। अब हम अपने फेस को सबसे पहले दही लेंगे और दही से अपने फेस को क्लीन करेंगे। आप दही के जगह कच्चा दूध का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। अगर दही है तो दही से अपने फेस को सबसे पहले अच्छे से क्लीन करें कि आपका कोई भी मेकअप हो वो अच्छे से रिमूव हो जाए।
ऐसे ही हम चारों तरफ अच्छे से अपने फेस को क्लीन कर लेंगे। मसाज करते हुए इसको हम वॉश कर लेंगे, जिससे हमारा फेस अच्छे से क्लीन हो जाएगा, कोई भी मेकअप न रह जाएगा। और जो भी मैं हम facepack बनाए हैं वो अपने फेस पे लगाएंगे तो उसका रिजल्ट आप लोग के सामने दिखेगा। हम वाटर से क्लीन कर ले रही हूँ। देखिए अब हमारा फेस क्लीन हो चुका। अब जो हमने पैक बनाया है अब उसको अपने फेस पे अप्लाई करेंगे। इस फे-, facepack को लगाने पे इतनी ठंडक महसूस हो रही थी, बहुत ही अच्छा फील हो रहा था। ऐसे ही आप अपने फेस पे चारों तरफ अच्छे से लगा लें। और कोई भी अगर आप facepack पहली बार लगा रहे हैं तो उसका पैच टेस्ट ज़रूर करें कि आपको सूट कर रहा है या नहीं। थोड़ा सा लेके कान के पीछे लगा लें। अगर आपको ईचिंग नहीं हो रही है तो आप उस facepack को ज़रूर ट्राई करें। यह facepack आपकी स्किन को टाइट करेगा, ब्राइट करेगा। अगर इस facepack को अगर हफ्ते में आप एक बार यूज करती हैं, आप धूप में जाती हैं तो आपके फेस पर कोई भी धूप का इफेक्ट नहीं पड़ेगा।
इस facepack को ऑल स्किन टाइप के लोग लगा सकते हैं। तो देखिए हमारा facepack अच्छे से लग चुका। अब हम इसका वेट करेंगे 10 मिनट। 10 मिनट के बाद अच्छे से ड्राई हो जाएगा, तब इसको हम क्लीन करेंगे। तो देखिए हमारा ड्राई हो चुका। अब हम टमाटर का कटा हुआ भाग लेंगे और उससे इसको धीरे-धीरे मसाज करते हुए हम उसको क्लीन करेंगे, जिससे हमारे फेस के जो भी रोम छिद्र हैं वो अच्छे से क्लीन हो जाए और हमारा फेस ग्लोई हो जाए। टमाटर तो आप जानते ही हैं कि हमारे फेस के लिए कितना ही लाभदायक है। हम थोड़ा सा पानी लेंगे, हमारा ज़्यादा सूख गया था तो हम थोड़ा सा पानी लेंगे और पानी से पानी लगा के अच्छे से अपने हाथों से मसाज करेंगे। सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए उसको क्लीन कर देंगे। अभी आप इसका रिजल्ट देखेंगी। प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो देखिए हम ऐसे ही अच्छे से इसको क्लीन करेंगे। देखिए हमारा फेस कितना क्लीन हो चुका है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।